साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग घटना से पब्लिकेशन के द्वारा GS Drishti Uttar Pradesh जो चित्रात्मक पुस्तक प्रकाशित की गई है, इसको यहाँ पर कवर कर रहे हैं और आज की वीडियो में हम लोग इसमें न्याय व्यवस्था वाला जो सेक्शन है उसको कवर करेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। न्याय व्यवस्था की बात करें तो भारतीय संविधान में अनुच्छेद 214 से अनुच्छेद 237 तक न्याय प्रशासन के उत्तरदायित्व का प्रावधान है। देखिए, यदि आप भारतीय संविधान को देखेंगे तो इसका जो भाग छः है उसका नाम है राज्य। भाग छः आपका राज्य से संबंधित है और इस भाग छः के राज्य में जो है अध्याय पाँच, अध्याय पाँच जो है वो राज्यों के उच्च न्यायालय और अध्याय छः अधीनस्थ न्यायालय की बात करता है। तो आप उसमें देखेंगे आर्टिकल 214 से लेकर के आर्टिकल 214 से 231 तक, 214 से 231 तक जो है ये उच्च न्यायालय, राज्यों के उच्च न्यायालय की बात करता है और 233 से लेकर के 237 तक ये अधीनस्थ न्यायालय की बात करता है। इसमें 232 जो है वो निरसित कर दिया गया है, उसे ओमिटेड कर दिया गया है। आगे इसमें बात करते हैं। देखिए, अब यहाँ पर उच्च न्यायालय की बात करेंगे। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना मूलतः अठारह में सदर दीवानी अदालत के स्थान पर उत्तर पश्चिमी प्रांतोहित उच्च न्यायालय की उच्च न्यायालय के रूप में आगरा में की गई थी। पहले आगरा में की गई थी, फिर इसे अठारह सौ उनहत्तर में इलाहाबाद स्थानांतरित किया गया तथा 1919 में इसका नाम परिवर्तित कर इलाहाबाद उच्च न्यायालय कर दिया गया। इसमें न्यायाधीशों की जो स्वीकृत संख्या कितनी है, 160 है, जो देश के किसी अन्य उच्च न्यायालय से अधिक है। इसके अतिरिक्त उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। कैसे की जाती है? देखिए, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति भारत के मुख्य न्यायमूर्ति तथा उस राज्य के राज्यपाल के परामर्श से राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ध्यान रखिएगा। एवं अन्य न्याय, यदि मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करना है तो उसमें उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से भी परामर्श किया जाएगा। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की एक खंडपीठ है लखनऊ में। और इलाहा जो उच्च न्यायालय होता है, उच्च न्यायालय एक अभिलेखीय न्यायालय होता है। उच्च न्यायालय क्या होता है? एक अभिलेखीय न्यायालय होता है। इस चीज़ को याद रखिएगा। अभिलेखीय न्यायालय होता है, ये आपका बात कही गई है आर्टिकल 215 में, 215 में कही गई है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब उच्च न्यायालय की देखरेख में प्रदेश के न्यायालय में स्थापित, प्रदेश के जनपदों में स्थापित, जनपदों में स्थापित न्यायालय की बात करें तो यहाँ पर अतिरिक्त जिला तथा सत्र न्यायालय होते हैं, जिला तथा सत्र न्यायालय, अतिरिक्त जिला तथा सत्र न्यायालय, जिला तथा सत्र न्यायालय। इसके अतिरिक्त आप देखेंगे तीसरा है आपका सिविल जज, सिविल जज सीनियर डिवीजन, सिविल जज जूनियर डिवीजन और लघुवाद न्यायालय। उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा जो है दो विभाग, दो भागों में विभाजित है। पहली है उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सेवा, उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सेवा, दूसरी है उच्चतर न्यायिक सेवा, हायर जुडिशियल जुडिशियल सर्विस। तो जो उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सेवा है, इसके तहत जो पीसीएस वगैरह एग्जाम होते हैं, इस मतलब इसमें जो है पीएसजे वगैरह से लोग जाते हैं, सेलेक्ट होते हैं। तो यहाँ पर क्या देखिए, उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सेवा के अंतर्गत मुंसिफ मजिस्ट्रेट और लघुवाद स्मॉल केस न्यायाधीश आते हैं। वहीं उच्चतर न्यायिक सेवा हायर जुडिशियल सर्विस, उच्च उत्तर प्रदेश उच्चतर न्यायिक सेवा के अंतर्गत सिविल एंड सेशन जज, जिन्हें अब एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज भी कहते हैं, ये आते हैं। तो ध्यान रखिएगा किसमें क्या आते हैं। मुंसिफ मजिस्ट्रेट और लघुवाद ये उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सेवा के अंतर्गत आते हैं, जबकि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज, सेशन जज जो है वो उच्चतर न्यायिक सेवा के तहत आते हैं। आगे बात करते हैं पारिवारिक न्यायालय के बारे में, उत्तर प्रदेश के पारिवारिक न्यायालय। तो देखिए, कुटुंब न्यायालय अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी के अधीन जनपद आजमगढ़, मेरठ, अयोध्या, आगरा, बरेली, मुरादाबाद, गोरखपुर, वाराणसी, झांसी में एक एक तथा प्रयागराज, लखनऊ, कानपुर, इन तीन जगह पे प्रयागराज, लखनऊ, कानपुर में नगर में दो दो पारिवारिक न्यायालय स्थापित हैं। पारिवारिक न्यायालय के निर्णयों के विरुद्ध अपील केवल उच्च न्यायालय में की जा सकती है और वहां पे भी उच्च न्यायालय में भी कम से कम दो न्यायाधीशों की पीठ इन अपीलों को सुनने में सक्षम है। सिंगल पीठ जो है वो नहीं सुनने में सक्षम है, जिसमें दो या दो से अधिक जज होंगे वही पीठ सुन सकती है। और ध्यान रखिएगा, प्रदेश के प्रत्येक जनपद में पारिवारिक न्यायालय का गठन किया गया है। अब बात कर लेते हैं न्याय व्यवस्था संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की। तो देखिए, महिलाओं के विरुद्ध महिलाओं के विरुद्ध आपराधिक मुकदमों के शीघ्र निस्तारण हेतु प्रत्येक जनपद में एक फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया गया है। केंद्रीय जांच ब्यूरो द्वारा अन्वेषित वादों की सुनवाई हेतु जनपद लखनऊ में सीबीआई के चार अतिरिक्त न्यायालय तथा जनपद गाजियाबाद में सीबीआई के दो अतिरिक्त न्यायालय अर्थात कुल प्रदेश में छह अतिरिक्त विशेष न्यायालयों का गठन किया गया है। इसके अतिरिक्त रासुका एवं गैंगस्टर एक्ट के अधीन मामलों की सुनवाई विशेष न्यायालय में होती है और अधीनस्थ न्यायालयों की क्षमता को बढ़ाने तथा न्यायाधीशों के प्रशासनिक कर्तव्य में सहायता देने हेतु प्रदेश के प्रत्येक जनपद में एक कोर्ट मैनेजर तथा उच्च न्यायालय इलाहाबाद में दो तथा खंडपीठ लखनऊ में एक कोर्ट मैनेजर के पद का सृजन किया जा चुका है। विचाराधीन मुकदमों की भारी संख्या को समाप्त करने तथा मुकदमों के शीघ्र निस्तारण के उद्देश्य से राज्य मुकदमा नीति तैयार की गई है। सर्वोच्च न्यायालय के वर्ष 2017 के दिशा निर्देशों के अनुरूप वर्तमान या पूर्व सांसदों या विधायकों के मामलों की त्वरित सुनवाई हेतु उत्तर प्रदेश में प्रयागराज में विशेष एमपी एमएलए न्यायालय का गठन किया गया। तो यदि पूछा जाए कि विशेष एमपी एमएलए न्यायालय का गठन कहाँ पर किया गया है प्रदेश में, तो महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा प्रयागराज में है। प्रदेश में प्रथम चरण में तेईस जनपदों में स्थायी लोक अदालतों का गठन किया गया तथा तेईस अन्य जनपदों में स्थायी लोक अदालतों का गठन किया जा रहा है। प्रदेश में <clears throat> कार्यरत अभियोजन अधिकारियों, सहायक अभियोजन अधिकारियों, जिला शासकीय अधिवक्ताओं, सहायक जिला शासकीय अधिवक्ताओं को doctor Bhimrao Ambedkar police academy Moradabad, आईआईएम लखनऊ, विधि विज्ञान प्रयोगशाला लखनऊ तथा न्यायिक प्रशिक्षण अनुसंधान संस्थान लखनऊ में प्रशिक्षित किया जा रहा है। तो यहाँ आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि पूछा जाए doctor Bhimrao Ambedkar police academy कहाँ पे है, तो मुरादाबाद में। आईआईएम कहाँ पे है, लखनऊ में। विधि विज्ञान प्रयोगशाला कहाँ पे है, लखनऊ में है। न्यायिक प्रशिक्षण अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है, लखनऊ में है। भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत मामलों की विवेचना हेतु मंडल स्तर पर अपर सत्र न्यायाधीश, अपर सत्र न्यायाधीश स्तर के न्यायालय जो हैं वो मेरठ, बरेली, लखनऊ, वाराणसी तथा गोरखपुर में सृजित किए गए हैं। आगे चलते हैं। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर की बात करते हैं तो बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में संविधान में अनुच्छेद उनतालीस का उनतालीस का के तहत राज्य के नीति निषेध तत्वों में समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का उपबंध किया गया। इसी के तहत राज्य सरकार द्वारा उन्नीस सौ सतासी में 1987 में विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी पारित किया गया। इस अधिनियम के द्वारा राज्य स्तर पर उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, जिला स्तर पर जिला विधिक सेवा प्राधिकरण और तहसील स्तर पर तहसील विधिक सेवा प्राधिकरणों की स्थापना की गई। लोक अदालतों के माध्यम से ये प्राधिकरण न्यायालय में एवं न्यायालय से बाहर लंबित समस्त प्रकार के विवादों को समाप्त करने और निर्बल वर्गों को निःशुल्क विधिक सेवा उपलब्ध कराए जाने की ओर अग्रसर हैं। तो ध्यान रखिए, जो विधिक सेवा प्राधिकरण है ये आपका राज्य स्तर पर भी है। राज्य स्तर पर क्या कहते हैं, उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, जिला स्तर पर जिला विधिक सेवा प्राधिकरण और तहसील स्तर पर तहसील विधिक सेवा प्राधिकरण। अब बात कर लेते हैं लोक आयुक्त से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों की। लोक आयुक्त के बारे में देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष 1975 में उत्तर प्रदेश लोक आयुक्त तथा उप लोक आयुक्त अधिनियम 1975 पारित किया गया। वर्ष 1975 में प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग की संस्तुतियों के आधार पर उत्तर प्रदेश लोक आयुक्त तथा उप लोक आयुक्त विधेयक 1975 को राष्ट्रपति द्वारा अनुच्छेद 201 के अधीन अनुमति प्रदान की गई। यह कार्यपालिका के प्रभाव से मुक्त तथा स्वतंत्र है और लोक आयुक्त अधिनियम के अंतर्गत दो प्रकार के परिवाद, शिकायत तथा अभिकथन अभिकथन प्रस्तुत किए जाते हैं। इसके उदाहरण देखें तो लोक लोक सेवकों के सेवानिवृत्त होने पर उनके देयकों के भुगतान न होने से संबंधित प्रकरण शिकायत के अंतर्गत आते हैं। वहीं राज्य सरकार के विभाग के किसी लोक सेवक द्वारा पद के दुरुपयोग या भ्रष्टाचार से संबंधित परिवाद को अभिकथन के तहत अभिकथन कहते हैं। देखिए, इसके ए, मतलब इसकी जांच से कुछ लोगों को उन्मुक्तियां दी गई, छूट दी गई, किनको किनको दी गई है तो देखिए, न्यायालय, महालेखाकार, उत्तर प्रदेश विधानमंडल, लोक सेवा आयोग, निर्वाचन, केंद्रीय सरकार के किसी प्रभाग, ग्राम सभा के प्रधान, ध्यान रखिए ग्राम सभा के प्रधान, राज्यपाल, सचिवालय के कर्मियों तथा मुख्यमंत्री को लोकायुक्त की कार्य परिधि से मुक्त रखा गया है। और लोकायुक्त की परिधि में न केवल मंत्रीगण, राज्य मंत्रीगण, विधानमंडल के सदस्य, शासन के सभी अधिकारी एवं कर्मचारीगण आते हैं, वन स्वयं स्वयंशासी संस्थाएं, निगम व परिषदों के अध्यक्ष व कर्मचारीगण भी आते हैं। ऐसे समस्त लोक सेवकों के विरुद्ध शिकायतों एवं अभिकथनों को प्रस्तुत करने का अधिकार समस्त नागरिकों को प्राप्त है। शिकायतों के अन्वेषण के उपरांत अपेक्षित कार्रवाई हेतु शासन को संस्तुति भेजने का अधिकार लोक आयुक्त के पास है। न्यायमूर्ति विशंभर दयाल उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे। वर्ष उन्नीस, चौदह सितंबर चौदह सितंबर, सॉरी, सितंबर, चौदह सितंबर 1977 से लेकर तेरह सितंबर उन्नीस सौ बयासी तक। उत्तर प्रदेश के वर्तमान लोकायुक्त कौन है? न्यायमूर्ति संजय मिश्रा मिश्रा हैं, ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश में लोक आयुक्त का कार्यकाल पहले छह वर्ष होता था, जिसे मार्च 2012 में संशोधित कर आठ वर्ष कर दिया गया। ध्यान रखिएगा, इनका कार्यकाल आठ वर्ष का होता है, ठीक है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के तीन उप लोकायुक्त हैं, शंभू सिंह यादव, दिनेश कुमार सिंह और सुरेंद्र कुमार यादव। आगे चलते हैं। अब उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त के बारे में बात करें तो जो पहले रहे हैं वो न्यायमूर्ति विशंभर दयाल थे, न्यायमूर्ति विशंभर दयाल। और वर्तमान में जो हैं सातवें नंबर के न्यायमूर्ति संजय मिश्र जी रहे हैं, मिश्रा हैं, न्यायमूर्ति संजय मिश्रा। ये इकतीस जनवरी 2016 से हैं, तो आठ साल का कार्यकाल है, 2024 तक ये रहेंगे, ठीक है। तो सातवें सबके नाम देख लेते हैं सात लोगों के, न्यायमूर्ति विशंभर दयाल, न्यायमूर्ति मिर्जा मोहम्मद मुर्तजा हुसैन, न्यायमूर्ति कैलाशनाथ गोयल, न्यायमूर्ति राजेश्वर सिंह, न्यायमूर्ति सुधीर चंद्र वर्मा और न्यायमूर्ति एन के मल्होत्रा, फिर न्यायमूर्ति संजय मिश्रा हैं। आगे बात करते हैं उत्तर प्रदेश सूचना आयोग के बारे में। उत्तर प्रदेश सूचना आयोग के बारे में यदि बात करें तो देखिए आरटीआई अधिनियम अधिनियम 2019 में हुए, जो आरटीआई अधिनियम है उसके 2019 में संशोधन की धारा सोलह एक के अनुसार राज्य मुख्य सूचना आयुक्त तथा राज्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित अवधि तत्संबंधी अधिसूचित नियमों के तहत तीन वर्ष निर्धारित तथा या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो, तीन वर्ष की आयु तीन वर्ष हो गई और पैंसठ वर्ष की आयु जो भी इसमें पहले हो तब तक रहेगी। और राज्य के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त न्यायमूर्ति एम ए खान थे, जिन्होंने 22 मार्च 2006 को पदभार ग्रहण किया था और 9 जुलाई 2008 तक अपने पद पर थे। वर्तमान में राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? भावेश कुमार सिंह। 6 फरवरी 2021 को इन्होंने पद ग्रहण किया था। इससे पूर्व जावेद उस्मानी थे, ठीक है। तो वर्तमान में भावेश कुमार सिंह हैं। राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त और राज्य सूचना आयुक्त जो होते हैं वो पुनर्नियुक्ति के पात्र नहीं होते हैं, परंतु यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो राज्य सूचना आयुक्त होते हैं वो मुख्य सूचना आयुक्त के पद हेतु नियुक्ति के पात्र होते हैं, वो अपने पद पर पुनः नहीं हो सकते। जैसे कि जो मुख्य सूचना आयुक्त है वो फिर से मुख्य सूचना आयुक्त नहीं बनेगा और जो राज्य सूचना आयुक्त हैं वो पुनः राज्य सूचना आयुक्त तो नहीं बन सकता, परंतु वो मुख्य सूचना आयुक्त बन सकता है। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 15 के अंतर्गत राज्य सरकार द्वारा 14 सितंबर 2005 को गठित किया गया था उत्तर प्रदेश सूचना आयोग को। राज्य मानवाधिकार आयोग की बात कर लेते हैं। राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में तो देखिए, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की धारा 21 के अंतर्गत उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन 7 अक्टूबर 2002 को किया गया था। 7 अक्टूबर 2002 को किया गया था। 4 जून चार जून 2021 को इलाहाबाद उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति बालकृष्ण नारायण को, बालकृष्ण नारायण को राज्य मानवाधिकार आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया तथा उन्होंने पाँच जून 2021 को पदभार ग्रहण किया। तो वर्तमान में न्यायमूर्ति बालकृष्ण नारायण जो है राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। देखिए, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में 2019 में वो संशोधन के पश्चात अब राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु, जो भी इसमें पहले होगा, तक रहते हैं तथा वे पुनर्नियुक्ति के पात्र होते हैं। ध्यान रखिए, यहाँ पे पुनर्नियुक्ति के पात्र होते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष न्यायमूर्ति ए पी मिश्रा थे, जो 10 अक्टूबर 2002 से 31 अगस्त 2006 तक अपने पद पर थे। राज्य मानवाधिकार आयोग के पिछले अध्यक्ष न्यायमूर्ति सैयद रफत रफत आलम थे। आगे चलते हैं, राज्य महिला आयोग के बारे में बात करते हैं। राज्य महिला आयोग, तो देखिए, राज्य महिला आयोग का पुनर्गठन उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग अधिनियम 2004 यथा संशोधित वर्ष 2013 में इसमें संशोधन किया गया के अंतर्गत 26 अप्रैल 2013 को किया गया। तो ध्यान रखिएगा, उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग का गठन कब किया गया? 26 अप्रैल दो दो हज़ार तेरह को। और उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग की वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? बिमला बिमला बाथम है। बिमला बाथम छह अगस्त 2018 से। अब बात कर लेते हैं कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश में। तो देखिए, आपका लखनऊ एवं गौतम बुद्ध, लखनऊ एवं गौतम लखनऊ एवं गौतम बुद्ध नगर में पुलिस आयुक्त प्रणाली लागू किया गया तेरह जनवरी 2020 को, और फिर कानपुर नगर एवं वाराणसी में पुलिस आयुक्त प्रणाली लागू की गया मार्च 2021 में। और फिर अभी वर्तमान में प्रदेश के कुल सात जिलों में, सात जिलों में जो है आपका पुलिस आयुक्त प्रणाली है। चार तो यहीं पे है, गौतम लखनऊ, गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर, वाराणसी, और तीन जो हैं उसमें प्रयागराज, आगरा और गाजियाबाद। ध्यान रखिएगा, प्रयागराज, आगरा, गाजियाबाद, कुल सात हो गए हैं। ठीक है। पुलिस आयुक्त प्रणाली क्या होती है? इस प्रणाली के तहत जिला मजिस्ट्रेट की शक्तियों को अपर पुलिस महानिदेशक एडीजी स्तर के पुलिस आयुक्त या कमिश्नर को सौंप दिया जाता है, जो कि उस जिले या शहर के निर्धारित क्षेत्र की एकीकृत पुलिस कमान संरचना का मुख्य और प्रमुख और कानून व्यवस्था के लिए उत्तरदायी होता है। इसके अतिरिक्त प्रदेश सरकार द्वारा महिलाओं को तत्काल पुलिस सहायता हेतु 1090 हेल्पलाइन सेवा प्रारंभ की गई पाँच नवंबर 2012 को, और वुमेन सिक्योरिटी ऐप 1090 की शुरुआत हुई 2014 से। आगे चलते हैं, कारागार प्रशासन एवं सुधार की बात कर लेते हैं। कारागार प्रशासन एवं सुधार की, तो देखिए वर्तमान में प्रदेश में बंदियों के निरुद्धीकरण व सुधार हेतु विभिन्न श्रेणी के संचालित कारागारों की संख्या कितनी है? चौहत्तर है, अट्ठाईस फरवरी 2022 की स्थिति के अनुसार। प्रदेश तथा अन्य प्रदेशों के कारागार कर्मियों के प्रशिक्षण हेतु संस्थान जो है वो कहाँ पे है? तो संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान लखनऊ, ध्यान रखिए महत्वपूर्ण है। कारागारों में उत्पादित वस्तुओं के विक्रय एवं प्रदर्शन हेतु जेल डिपो स्थापित है कहाँ? लखनऊ के अमीनाबाद में। और केंद्र और प्रदेश में संचालित केंद्रीय कारागार कितने हैं? छः हैं, छः हैं। केंद्रीय कारागार आगरा, इसकी स्थापना अठारह सौ चौवन में होती है, अठारह सौ चौवन में।
उन्नीस सौ तिरासी से नया कैंपस है। केंद्रीय कारागार बरेली में है, केंद्रीय कारागार फतेहगढ़, केंद्रीय कारागार नैनी प्रयागराज और केंद्रीय कारागार वाराणसी है। और केंद्रीय कारागार बरेली दूसरा, पहला जो है आपका अठारह सौ सैंतीस का दूसरा जो है वो जनवरी 2017 में खोला गया। तो 2017 में खुली नई जिला जज को केंद्रीय कारागार द्वितीय का दर्जा दिया गया। आगे बात करते हैं, कुछ परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्यों की को देख लेते हैं। तो देखिए, वर्तमान में 28 फरवरी 2022 की स्थिति के अनुसार प्रदेश में छः केंद्रीय कारागारों के अतिरिक्त बासठ जिला कारागार, दो उप कारागार देवबंद और महोबा तथा चार विशेष कारागार। चार विशेष कारागार कौन से हैं? आदर्श कारागार लखनऊ, नारी बंदी निकेतन लखनऊ, महिला केंद्रीय कारागार बरेली और किशोर सदन बरेली। तो ध्यान रखिएगा, आदर्श कारागार कहाँ पे? लखनऊ में है, नारी बंदी निकेतन लखनऊ में, महिला केंद्रीय कारागार बरेली में है और किशोर सदन बरेली क्रियाशील हैं। नारी बंदी निकेतन लखनऊ, इसकी स्थापना अठारह सौ सड़सठ में हुई थी। यो महिला केंद्रीय कारागार बरेली के अतिरिक्त अलीगढ़ तथा फैजाबाद, जो को फैजाबाद को अयोध्या कहते हैं, में महिला कारागार स्थापित किए गए हैं। एक वर्ष से अधिक अवधि के सिद्ध दोष अल्पवयस्क, जो अल्पवयस्क हैं, वयस्क नहीं है, बंदी जिनकी उम्र उन्नीस वर्ष से कम है, को तेईस वर्ष की आयु तक किशोर सदन बरेली, किशोर सदन कहाँ पे है? बरेली, इसकी स्थापना अठारह सौ सतासी में हुई थी, में निरुद्ध किया जाता है। और उपर्युक्त के अतिरिक्त, उपर्युक्त के अतिरिक्त केंद्रीय कारागार नैनी एवं सत्रह जिला कारागार परिसरों में पृथक अल्पवयस्क कारागार स्थापित हैं। पर्यवेक्षण एवं प्रशासनिक सुगमता की दृष्टि से प्रदेश के कारागारों को छह कारागार परिक्षेत्रों आगरा, मेरठ, बरेली, लखनऊ, प्रयागराज, गोरखपुर, आगरा, मेरठ, बरेली, लखनऊ, प्रयागराज, गोरखपुर में विभाजित किया गया है। कारागारों में निरुद्ध निरक्षर बंदियों को साक्षर किए जाने हेतु एक पढ़ा एक, ये योजना महत्वपूर्ण है, एक पढ़ा एक तथा नया सवेरा कार्यक्रम सभी कारागारों में संचालित हैं। आतंकवादी हमलों से निपटने हेतु प्रदेश में एक कमांडो ट्रेनिंग स्कूल लखनऊ के अनौरा में बनाया जा रहा है, जबकि अंतरिम व्यवस्था के रूप में पुलिस लाइन परिसर कल्ली मोहनलालगंज लखनऊ में कमांडो ट्रेनिंग स्कूल का संचालन किया जा रहा है। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस से स्वतंत्रता संग्राम सेनानी पेंशन अनुदान योजना प्रारंभ की गई है। कालांतर में पेंशन अनुदान हेतु पेंशन नियमावली प्रख्यापित की गई, जो 6 अगस्त 1975 से प्रभावी है। लोकतंत्र रक्षकों, ये आपातकाल के दौरान लोकतंत्र की रक्षा में योगदान देने वालों को सम्मान राशि एवं अन्य सुविधाएँ प्रदान की जाने हेतु उत्तर प्रदेश लोकतंत्र सेनानी सम्मान अधिनियम 2016 लाया गया है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों एवं उनके आश्रितों को दो आश्रितों को दो हज़ार एक सौ छिहत्तर रुपये, सॉरी, बीस हज़ार एक सौ छिहत्तर रुपये, दो हज़ार नहीं, बीस हज़ार एक सौ छिहत्तर रुपये प्रतिमाह पेंशन तथा लोकतंत्र रक्षक सेनानियों या आश्रितों, जैसे उनकी पति है, पत्नी है, यथास्थिति को पंद्रह हज़ार रुपये प्रतिमाह सम्मान राशि प्रदान की जाती है। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कल्याण परिषद स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कल्याण परिषद की स्थापना फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई थी, जिसका पदेन अध्यक्ष मुख्यमंत्री होते हैं। ध्यान रखिएगा, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कल्याण परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? मुख्यमंत्री होते हैं। उत्तर प्रदेश स्वतंत्रता सेनानी कल्याण संस्थान लखनऊ की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर में की गई थी। उत्तर प्रदेश के वृद्ध एवं निराश्रित स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के लिए आवास एवं भोजन की व्यवस्था करने के उद्देश्य से लखनऊ में एक सेवा सदन की स्थापना की गई है। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।